नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi 2
पर Incoming Call Black Screen Problem को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर होता क्या है, आपको कभी, अ, इनकमिंग कॉल आ जाते हैं, ठीक है। तो इनकमिंग कॉल आते वक्त आपको दोस्तों यहाँ पर इनकमिंग कॉल पिक करने का ऑप्शन दिखाई देना चाहिए या तो फिर कट करने का ऑप्शन दिखाई देना चाहिए, ठीक है। तो उसके जगह पर दोस्तों क्या शो करते हैं, ब्लैक स्क्रीन शो करते हैं और दोस्तों ना ही आप उसको पिक कर पाते हैं और ना ही कट कर पाते हैं। तो इस तरह का इशू हो रहा है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, अगर आपको भी इनकमिंग कॉल पे ब्लैक स्क्रीन का इशू हो रहा है तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना। मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा, सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए, प्रॉब्लम आपका ज़रूर फिक्स हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले तो दोस्तों आप जो है अपने फ़ोन को फास्ट बूट कर लीजिए, ठीक है। अगर इस तरह का कोई भी इशू हो रहा है, पावर बटन को होल्ड करके रखिए, ठीक है, दबाइए और दबाइए और दोस्तों उसको प्रेस करके रखिए कम से कम 40 सेकेंड के लिए। आपके फ़ोन जो है ऑटोमेटिक बंद होके ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो इस, इससे आपको एक फ्रेश रिस्टार्ट मिल जाएगा। तो पहले तो आप एक बार रिस्टार्ट करके देखिए, अगर रिस्टार्ट से काम बन जाता है तो ठीक है फास्ट बूट से, ठीक है। अगर फास्ट, आ, फास्ट बूट से काम नहीं बनता है तो दोस्तों जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर, अबाउट फ़ोन को ओपन करें, स्टोरेज पर जाए, कैश डेटा जो दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करें और ओके कर दीजिए। डिवाइस का कैश डाटा क्लियर करना ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करिए, यहाँ पर जाए ऐप्स पर और उसके बाद मैनेज ऐप। मैनेज ऐप पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, फ़ोन सर्विस को ऑन कर लेना है, फोर्स स्टॉप करके ओके करना है और क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके इसको भी ओके करना है, ठीक है। उसके बाद बैक कीजिए और आपको सिस्टम लॉन्चर जो दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है, इसको भी फोर्स स्टॉप करके ओके करना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पर परमिशंस होगा, सारे परमिशंस अलाउ कीजिए, ठीक है। सारे परमिशंस आपको अंदर पे जा जाके अलाउ करना होगा। तो जितने भी परमिशन से पूरा अलाउ कर दीजिए, थोड़ा सा टाइम यहाँ पर आपको देना होगा। उसके बाद डिवाइस को रिस्टार्ट करें और देखिए आपका Incoming Call Black Screen Problem solve हो चुका होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यहाँ पर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं ब्लैक स्क्रीन का जो आपके इनकमिंग कॉल पे आ रहा है, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों आपके लिए सॉल्यूशन। मान लीजिए दोस्तों बाय एनी चांस अगर आपको दोबारा से प्रॉब्लम आता है तो फिर क्या करें, तो जाइए दोस्तों अपने मोबाइल के सेटिंग पर। आपको दोस्तों ऊपर में, अ, यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा अपडेट का ऑप्शन, ठीक है, अबाउट फ़ोन के अंदर पे तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने से दोस्तों यहाँ पर आपका इस तरह का इश्यू जो रहते हैं वो फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सा सॉल्यूशन आप फॉलो करके देखिए, पूरा सॉल्यूशन आपको करना है, इसके बाद आपका जो भी इशू है वो फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपके डिवाइस पर कोई भी बैड एप्लीकेशन है तो आप उनको अनइंस्टॉल करें, क्योंकि बैड बैड एप्लीकेशन जो होते हैं वो आपके डिवाइस के लिए हार्मफुल होते हैं, ठीक है, डिवाइस को डैमेज कर देते हैं, तो उनको अनइंस्टॉल करें। साथ ही साथ दोस्तों आप फैक्ट्री डेटा रीसेट के लिए भी जा सकते हैं। तो ये सब सॉल्यूशन करने के बाद तो दोस्तों आपका जो ब्लैक स्क्रीन का इशू है वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। इसके रिलेटेड पर अगर आपको कोई भी इशू, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें comment सेक्शन पर comment कर सकते हैं। Thanks for watching.